हेलो बच्चा लोग, welcome to new video. Class 11chemistry में Limiting Reagent करके एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है जो कि स्टोइकियोमेट्रिक के अंडर आपका आता है। तो देखते हैं कि किसी भी रिएक्शन में आप Limiting Reagent कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल एक रिएक्शन ले लेते हैं हम, अमोनिया का फॉर्मेशन का एक रिएक्शन होता है और ये हमने इस रिएक्शन को पहले तो बैलेंस कर दो आप। चलिए इसको हैबर प्रोसेस बोलते हैं, वैसे तो इस रिएक्शन का नाम होता है हैबर प्रोसेस बोलते हैं इसको। अब हमें ना Limiting Reagent फाइंड आउट करना होता है, कैसे करेंगे? जैसे फॉर एग्जांपल आपको ये दे दे 56 ग्राम और ये आपको दे दे 10 ग्राम। अब इसमें से Limiting Reagent कौन सा है आप ग्राम को देख के नहीं बता सकते, आपको इसके लिए क्या निकालना पड़ेगा, स्टोइकियोमेट्रिक रेशियो निकालना पड़ेगा। अब ये होता क्या है, ये नंबर ऑफ मोल अपॉन में स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट के बराबर होता है। अब ये दो चीज़ है क्या, देखो ये जो कॉफिशिएंट जो लगा हुआ है, जैसे 1 है, यहाँ पे 3 है और यहाँ पे 2 है, इसको अपन स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट बोलते हैं। और जो स्टोइकियोमेट्रिक रेशियो मोल अपॉन ये कर दोगे तो निकल के आ जाएगा। तो सबसे पहले अपन मोल निकाल लेते हैं। मोल का जो फार्मूला होता है वो गिवन मास अपॉन में मोलर मास होता है, वो आप लोगों को मालूम होना चाहिए। तो देखो मोल अगर हम निकाले इधर तो मोल आ गया इसका, मास देखो 56 दिया है और नाइट्रोजन का मास जो है वो 28 होता है, तो यहाँ पे 2 मोल निकल के आ गए। इसी तरीके से हाइड्रोजन के भी मोल निकाल लेंगे। हाइड्रोजन का मास आपको 10 दिया हुआ है और हाइड्रोजन का जो मोलर मास होता है वो 2 होता है, तो मोल हमारे पास आ गए 5, राइट, ओके। इसके बाद जो स्टोइकियोमेट्रिक रेशियो का जो फार्मूला है वो लगा के स्टोइकियोमेट्रिक रेशियो निकालेंगे। तो मोल ऊपर में कितने आ गए, यहाँ पे देखो 2 मोल है और जो स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट है बेटा जी वो है 1, तो 1 से डिवाइड कर दोगे तो ये 2, और इधर स्टोइकियोमेट्रिक रेशियो निकाल लेंगे 5 अपॉन में 3, तो 1.66। देखो अब जहाँ पे स्टोइकियोमेट्रिक रेशियो कम वो हो जाएगा Limiting Reagent, तो इसमें इन दोनों में ये कम है तो ये हमारा हो जाएगा Limiting Reagent, और जो बाकी दूसरा है वो हो जाएगा एक्सेस रिएजेंट। वो क्या हो जाएगा, एक्सेस रिएजेंट। क्वेश्चन में पूछता है आपको, एक तो पहली चीज़ पता क्या क्या पूछता है, एक तो Limiting Reagent पूछता है कि कौन सा है वो बता दो, Limiting Reagent इनमें से कौन सा है, तो Limiting Reagent तो आप ऐसे निकाल लेंगे। दूसरा चीज़ पूछता है कि प्रोडक्ट कितना बना है या प्रोडक्ट के मोल बताओ, प्रोडक्ट फॉर्म पूछ लेता है। तो प्रोडक्ट फॉर्म यहाँ पर देखो प्रोडक्ट कौन है, एन एच थ्री। तो अब यहाँ पर क्या करना होता है, लॉ ऑफ इक्विवेलेंस होता है एक, law of equivalence, law of equivalence की प्रोडक्ट बना कितना है, तो प्रोडक्ट कितना बना है देखो आपको stoichiometric ratio of Limiting Reagent को इक्वेट कर देना है स्टोइकियोमेट्रिक रेशियो ऑफ जिसका भी अमाउंट तुम्हें निकालना है, तो यहाँ पे अमोनिया का निकालना है तो अमोनिया का कर देंगे।
तो यहाँ पे देखो अमोनिया के मोल हमें पता नहीं है, तो एक्स मोल मान लो इसको, और अमोनिया का जो कॉफिशिएंट है वो कितना है, वो टू है, वो कितना है टू, ये देख लो रिएक्शन में आप। तो एक्स अपॉन में टू और इधर stoichiometric ratio of limiting reagent आपने कितना निकाला फाइव अपॉन थ्री, तो इधर वैल्यू रख दो five upon three, cross multiply करेंगे हमारे पास जो एक्स की वैल्यू आ जाएगी बेटा जी टेन अपॉन में थ्री। ये तो मोल निकला है आपका। तो अगर आप मोल का फार्मूला यहाँ पे लगा दो तो आपके पास गिवन मास जो वो निकल के आ जाएगा। मोल का formula given mass upon molar mass ten upon three, ammonia है, अमोनिया का मास जो वो होता है सेवनटीन, तो इधर सेवनटीन रख लो टेन अपॉन थ्री, तो यहाँ पे देखो मास भी हमारे पास निकल के आ जाएगा वन सेवेंटी अपॉन में थ्री ग्राम। तो ये छोटी सी वीडियो है, Limiting Reagent आप निकाल सकते हैं। इस ये फार्मूला लगाओगे, एकदम अचूक फार्मूला है, हमेशा हंड्रेड परसेंट आप आंसर को प्राप्त करोगे, कभी भी ऐसा नहीं होगा कि आंसर नहीं आएगा। तो फिलहाल इतना ही, थैंक यू।